हेलो दोस्तों, UNIQUE SUCCESS POINT के यूट्यूब चैनल में <clears throat> आप सभी का स्वागत है। आज है एक जुलाई और एक जुलाई से हमारे जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, आपने हमारा अभी तक channel UNIQUE SUCCESS POINT by Azam sir को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपको DAILY मॉर्निंग में ये टेन TOP 10 क्वेश्चंस मिलते रहेंगे। जितने भी दोस्त हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनको भी ये वीडियो शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ में हमारा पहला क्वेश्चन है कि भारत और पाकिस्तान के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा किसके द्वारा सीमांकित की गई है? तो दोस्तों, जिसने मेरे पहले वाली वीडियोस को देखा होगा, मैंने आपको मैकमोहन लाइन, डूरंड लाइन और रेडक्लिफ लाइन के बारे में बताया था और मैंने ये भी बताया था कि भारत और पाकिस्तान के बीच में जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है वो किसके द्वारा सीमांकित की जा रही थी, वो की जाती है। ठीक है दोस्तों, किसके द्वारा सीमांकित की जाती है? तो फर्स्ट वाले का राइट आंसर हो जाएगा हमारा Radcliffe line. Radcliffe line यानी कि भारत और पाकिस्तान के बीच में अंतर्राष्ट्रीय सीमा जो है वो रेडक्लिफ लाइन के द्वारा सीमांकित की जाती है। तो इतना हमें इसके बारे में मालूम हो जाता है। अब रेडक्लिफ की बात आई है दोस्तों, तो हम रेडक्लिफ के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। रेडक्लिफ रेखा 17 अगस्त 1947 को भारत विभाजन के बाद भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा बनाई गई थी। तो कब बनाई गई थी दोस्तों? 17 अगस्त 1947 को, यानी कि 15 अगस्त 1947 को हमारा देश आजाद हुआ था। उसके दो दिन बाद 17 अगस्त 1947 को भारत विभाजन के बाद भारत और पाकिस्तान की सीमा बना दी गई थी। उसका नाम क्या रखा गया था? रेडक्लिफ रेखा। अब दोस्तों, इसका नाम रेडक्लिफ रेखा क्यों रखा गया था? क्योंकि एक हमारे सर सिरिल रेडक्लिफ की अध्यक्षता में इस सीमा आयोग द्वारा रेखा का निर्धारण किया गया था, इसलिए इसका नाम रेडक्लिफ रखा गया था। यानी कि जो इस सीमा की अध्यक्षता करने वाले थे उनका नाम था सर सिरिल रेडक्लिफ। क्या नाम था? सर सिरिल रेडक्लिफ। उनकी अध्यक्षता में ही सीमा आयोग द्वारा रेखा का निर्धारण किया गया था। उन्हीं के नाम पर इस रेखा का नाम रखा गया है। क्या चीज? Radcliffe line. तो इतना दोस्तों हमें पहला क्वेश्चन से मिल जाता है। इसी के साथ में हम दोस्तों अपने दूसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
तो दूसरा क्वेश्चन दोस्तों क्या कहता है देखिएगा, इस क्वेश्चन का आप खुद आंसर देने की कोशिश करें दोस्तों। देखिए क्वेश्चन क्या है कि भारत के सुदूर पूर्व में कौन सा देश भारत के साथ सर्वाधिक लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है। देखिए कहां पर, सुदूर पूर्व में। तो इसका आंसर जो हो जाएगा इसका आंसर जो हो जाएगा राइट, वो हो जाएगा हमारा म्यांमार। क्या हो जाएगा? म्यांमार। यानी कि भारत के सुदूर पूर्व में जो भारत के साथ में सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है वो है हमारा म्यांमार। अब म्यांमार की बात आई है तो थोड़ा इसमें जान लेते हैं कि इसकी सीमा सुदूर पूर्व में सबसे अधिक लंबी क्यों है। कि भारत के सुदूर उत्तरी पूर्व कोने पर एक उत्तरी पूर्वी त्रिसंधि है। मैंने तो आपको त्रिसंधि के बारे में पहले भी बताया था, त्रिसंधि है जहां भारत, चीन तथा म्यांमार की क्या सीमाएं लगती हैं। तीन देशों के आपस में क्या लगती हैं? सीमाएं लगती हैं। भारत, चीन तथा म्यांमार की सीमाएं आपस में क्या करती हैं? मिलती हैं। लेकिन म्यांमार के साथ सुदूर पूर्व में सर्वाधिक लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है। तो दूसरे क्वेश्चन का सही आंसर हमारा हो जाता है म्यांमार। ठीक है दोस्तों, इसी के साथ में हमारा दूसरा क्वेश्चन कंप्लीट होता है। अब हम इसी के साथ में चलते हैं अपने तीसरे क्वेश्चन की ओर। ठीक है, तो दोस्तों तीसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। तीसरा क्वेश्चन क्या कहता है देखिएगा, भारत एवं चीन के बीच सीमा निर्धारित करने वाली मैकमोहन रेखा निम्नलिखित में से किस प्रदेश के उत्तरी सीमा पर खींची गई? देखिए किस प्रदेश के उत्तरी सीमा पर खींची गई है। देखिए जम्मू कश्मीर, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश और अरुणाचल प्रदेश। तो इसका दोस्तों जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। क्या हो जाएगा? अरुणाचल प्रदेश। अभी है क्या, भारत और चीन के बीच में मैकमोहन रेखा किस प्रदेश की उत्तरी सीमा पर खींची गई है? कौन सी सीमा पर? उत्तरी सीमा पर। तो वो है अरुणाचल प्रदेश की उत्तरी सीमा पर जो खींची गई है वो हमारी कौन सी है? मैकमोहन रेखा। अब दोस्तों मैं मैकमोहन रेखा के बारे में तो आपको बता चुका हूं, ये किसके बीच में है? भारत और चीन के बीच में। अब थोड़े मैकमोहन का नाम आया है तो हम इसके बारे में थोड़े डिटेल जान लेते हैं। तो हेनरी, जैसे हमारा रेडक्लिफ का नाम, जो रेडक्लिफ यानी कि सर सिरिल रेडक्लिफ थे, उनकी अध्यक्षता में उसका रेडक्लिफ का नाम पड़ा था, उसी तरह हेनरी मैकमोहन ब्रिटिश विदेश सचिव थे। कौन थे? ब्रिटिश विदेश सचिव थे। और मैकमोहन ने भारत की ओर से उस सीमा रेखा को क्या करा था? निर्धारित करने वाले समझौते और नक्शे पर क्या करे थे? हस्ताक्षर किए थे। तो जब से ही भारत और चीन के बीच में जो रेखा का नाम है वो उन्हीं के आधार पर रखा गया है, किसके? मैकमोहन के आधार पर। ठीक है, तो रेखा का नाम भी क्या हो गया? मैकमोहन। ठीक है, अब ये कौन थे मैकमोहन? तो ये हेनरी मैकमोहन ब्रिटिश विदेश कौन थे? विदेशी सचिव थे। कौन थे? सचिव थे। समझ में सभी को आ गया? ठीक है, तो इसका आंसर हमारा हो जाता है फोर। इसी के साथ में हमारा तीसरा क्वेश्चन कंप्लीट होता है। अब हम चलते हैं अपने फोर्थ क्वेश्चन की ओर। अब देखिए दोस्तों फोर्थ क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। तो फोर्थ क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत की अंतरराष्ट्रीय सीमा नहीं लगती।
अब देखिए हमारा जो देश है, ठीक है, उसमें दोस्तों ये सभी देश देश आते हैं हमारे, पाकिस्तान, बांग्लादेश, ठीक है, और मतलब ये जितने भी हैं ये हमारे पड़ोसी देश हैं, ठीक है। लेकिन दोस्तों आप जानते हैं कि एक देश की सीमा जो है अंतर्राष्ट्रीय सीमा हमारे देश से नहीं लगती, और वो है देश हमारा श्रीलंका। क्या है? श्रीलंका। देखिए पाकिस्तान की भी लगती है, बांग्लादेश की भी लगती है, भूटान की भी लगती है, जबकि बांग्लादेश की सीमा जो है सबसे ज्यादा यानी कि सबसे लंबी सीमा जो है वो हमारे देश के साथ में बांग्लादेश की लगती है। लेकिन यहां पर कहा था कि निम्नलिखित में से किस देश के साथ में भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं लगती, वो श्रीलंका के साथ नहीं लगती। अब क्यों नहीं लगती दोस्तों? श्रीलंका जो है वो हिंद महासागर से चारों ओर से घिरा हुआ है। कैसा है? चारों ओर से घिरा हुआ है, तो स्थलीय सीमा तो लगी ही नहीं वहां पर, ठीक है, तो इसलिए इसका आंसर जो होता है वो फोर हो जाता है। अब इसके बारे में थोड़ा डिटेल से हम जान लेते हैं। श्रीलंका हिंद महासागर के चारों ओर से घिरा हुआ एक द्वीप पर बसा हुआ क्या है? देश है, ठीक है भाई। इसके उत्तर में कौन है? भारत। इसके अलावा इसके आसपास कोई भी देश नहीं है, ठीक है। और इसका अंतर्राष्ट्रीय इतिहास भी काफी बड़ा है। ये सार्क की स्थापना करने वाले सदस्यों में से भी एक है। तो इतनी बात हमें इस चौथे क्वेश्चन के बारे में मालूम हो जाती है। इसी के साथ में हम दोस्तों अपने क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कहता है दोस्तों? क्वेश्चन नंबर हमारा फाइव है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश भारतीय उपमहाद्वीप के अंतर्गत शामिल नहीं किया जाता? तो वो भी दोस्तों हमारा कौन सा है? श्रीलंका। कौन सा है? श्रीलंका। बाकी हमारे उपमहाद्वीप के अंतर्गत आते हैं, पाकिस्तान हुआ, बांग्लादेश हुआ, नेपाल हुआ, ठीक है, लेकिन श्रीलंका हमारा उपमहाद्वीप के अंतर्गत नहीं आता। वही कारण है कि ये चारों ओर से हिंद महासागर से घिरा हुआ है। सभी को समझ में दोस्तों आ गया होगा। इसी के साथ में अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। तो देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारा क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य की समुद्र तटीय सीमा सबसे छोटी है? क्या सबसे छोटी है? यानी कि भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जिसकी समुद्रीय तटीय सीमा जो है वो सबसे छोटी है? दोस्तों मैंने आपको पहले वाली वीडियोस में भी बताया था, पहले वाली वीडियोस में मैंने आपको बताया था कि सबसे लंबी तटीय सीमा मैंने आपको बताई थी। तो दोस्तों आपको ध्यान होगा, अगर आपने मेरी वीडियोस को देखा होगा, मैंने सबसे लंबी तटीय सीमा वाला राज्य आपको गुजरात बताया था। कौन सा बताया था? गुजरात। और उसी के साथ साथ में मैंने आपको उस सबसे छोटी सीमा वाला भी बताया था। तो अगर आपको दोस्तों पता होगा उसका आंसर तो आप इसको आंसर दे सकते हैं। अब देखिए कौन सा है दोस्तों, तो सबसे छोटी समुद्री तटीय सीमा जो है वो है हमारी गोवा राज्य की। कौन सी है दोस्तों? गोवा राज्य। सभी के समझ में आ गया। तो निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य की समुद्री तटीय सीमा सबसे छोटी है? तो वो है दोस्तों गोवा की। अच्छा, जब गोवा की बात आई है तो गोवा की है कितनी, गोवा की है कितनी, हमें इसके बारे में ये भी मालूम होना चाहिए, ठीक है। तो गोवा की है 102 किलोमीटर। कितनी? 102 किलोमीटर, जो कि समुद्री तटीय सीमा सबसे छोटी है। तो वो राज्य कौन सा है दोस्तों? वो है गोवा। तो मैंने आपको क्या बताया था, गुजरात सबसे अधिक समुद्र तटीय वाला राज्य है, और जबकि गोवा जो है वो समुद्री तट यानी कि उसकी जो रेखा है वो कैसी सबसे कम है। तो दोनों ध्यान में रखने हैं कि सबसे बड़ी समुद्री तटीय सीमा गुजरात की और सबसे छोटी तटीय सीमा समुद्री वो है गोवा की। तो दोस्तों इतनी बात हम इस सिक्स क्वेश्चन से प्राप्त कर लेते हैं। इसी के साथ में हम दोस्तों अपने क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कहता है, भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश के साथ में लगती है? अब सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा जो है हमारे भारत की वो किस देश के साथ में लगती है? तो दोस्तों ये सभी को पता होना चाहिए, वो होगा हमारा बांग्लादेश। क्या होगा? बांग्लादेश। तो बांग्लादेश की सीमा हमारे देश के साथ में सबसे लंबी लगती है, स्थलीय सीमा सबसे लंबी लगती है। अब दोस्तों बांग्लादेश की बात आई है तो बांग्लादेश, बांग्लादेश की जो सीमा है वो तो सबसे लंबी है हमारे देश के साथ में, लेकिन है कितनी? तो वो है दोस्तों 15,106.7 किलोमीटर। कितनी है दोस्तों? 15,106.7 किलोमीटर, जो कि 17 प्रदेशों के कितने? 17 प्रदेशों के बानवे जिलों में लगती है। कितनी? बयानवे जिलों में लगती है, जो कि भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा बनाता है। तो इतना हमारा इस सेवन क्वेश्चन के बारे में कंप्लीट हो जाता है। इसी के साथ में दोस्तों अब हम चलते हैं अपने एट क्वेश्चन की ओर। देखिए एट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। <clears throat> एट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से भारत की सबसे छोटी स्थलीय सीमा किस देश के साथ में लगती है? ऑप्शन हमें है पाकिस्तान, नेपाल, म्यांमार और भूटान। अब दोस्तों या तो इसमें कोई देखिए इसमें ऑप्शन जो है वो गलत है, क्योंकि सबसे छोटी जो स्थलीय सीमा है वो है हमारी अफगानिस्तान के साथ। किसके साथ? अफगानिस्तान के साथ में है दोस्तों। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो अफगानिस्तान हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में भूटान है, ऐसे ही फिर बढ़ती चली जाती है। और सबसे बड़ी सीमा जो सबसे अधिक सीमा लगती है वो लगती है दोस्तों हमारी बांग्लादेश की, ठीक है। तो ये इसमें आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों अफगानिस्तान। तो इसे आप सही कर लीजिएगा, ठीक है। एट क्वेश्चन को, निम्नलिखित में से भारत की सबसे छोटी स्थलीय सीमा किस देश के साथ में लगती है? तो वो होगा दोस्तों हमारा कौन सा? अफगानिस्तान, ठीक है। इसी के साथ में हमारा एट क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। अब हम चलते हैं अपने नाइन क्वेश्चन की ओर।
नाइन क्वेश्चन देखिएगा क्या कहता है, भारत का कौन सा भूभाग आकृतिक विभाग प्राचीनतम है? यानी कि भारत का ऐसा कौन सा भूभाग आकृति विभाग है जो कि सबसे प्राचीनतम माना जाता है, यानी कि जो सबसे पुराना माना जाता है। तो पहला ऑप्शन इन्होंने दे रखा है उत्तरी पर्वतीय प्रदेश, गंगा ब्रह्मपुत्र का मैदान, प्रायद्वीपीय पठार या समुद्री तटीय मैदान। तो दोस्तों इसका आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, यानी कि प्रायद्वीपीय पठार, जो कि भारत का भू आकृतिक विभाग सबसे क्या है, प्राचीनतम है, यानी कि सबसे पुराना है। तो इसके साथ में हम नाइन क्वेश्चन कंप्लीट करते हैं। अब हम चलते हैं अपने टेन क्वेश्चन की ओर। टेन क्वेश्चन है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच सीमा बनाने वाली रेखा है। इस टेन क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद दीजिएगा और मुझे कमेंट कर कर बताइएगा कि टेन क्वेश्चन का आंसर क्या है। तो इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं और ये टेन क्वेश्चंस आपको कैसे लगे मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। ठीक है, फिर मिलते हैं अपनी अगले वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।